So hello friends, welcome back to another new video. तो इस वीडियो में गाइज मैं आपको पुणे के Top Pharmacy Colleges जो है वो बताने वाला हूँ। साथ ही में गाइज इनका जो कट ऑफ है वो भी बताऊंगा, जिससे आपको ये समझ में आएगा कि ओवरऑल कितने परसेंटाइल में आपके जो कॉलेजेस है वो मिल सकते हैं। एंड इसमें से अगर गाइज कुछ कॉलेजेस में आपको एडमिशन मिल गया तो समझ लेना कि आपको ओवरऑल जो प्लेसमेंट है वो बहुत बढ़िया मिल सकता है। साथ ही में वहाँ पर आपका ओवरऑल जो करियर है वो भी अच्छा बन सकता है। तो कौन से है गाइज ये टॉप कॉलेजेस पुणे के, चलिए जानते हैं हम इस वीडियो में। एंड अगर आप इस चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना ताकि आपको एडमिशन से रिलेटेड भी सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो मिलती रहे। तो नंबर 15 पे है गाइज यहाँ पे अलाना कॉलेज ऑफ pharmacy. इसका गाइज जो इंस्टीट्यूट कोड है वो है गाइज 6374। एंड अगर हम ओपन कैटेगरी का कैप राउंड 1 का कट ऑफ देखते हैं तो 88.72 पे कैप राउंड 1 पे ये जो कॉलेज है वो क्लोज हुआ था। Cap round 2 and cap round 3 में जो कट ऑफ है वो और भी जो है वो कम जाता है। तो अगर आप 85 टू 90 के रेंज में अगर आपको परसेंटाइल मिलता है तो आप ये कॉलेज के बारे में जो है वो सोच सकते हो। फिर है गाइज 14 नंबर पे ये है guys Sinhagad technical education society Kashibai Navale college of pharmacy Kondhwa Pune. ठीक है, ये भी एक अच्छा खासा कॉलेज जो है वो माना जाता है। इसका ओवरऑल अगर हम कट ऑफ देखते हैं कैप राउंड 1 का तो 91.32 के आसपास जो कट ऑफ है वो हमें देखने को मिलता है। And second round third round में थोड़ा बहुत जो है वो कम हो सकता है। ये जो कट ऑफ है गाइज ये होम यूनिवर्सिटी कैंडिडेट के है। अगर आप पुणे के बाहर रहते हो, जैसे सपोज आप नागपुर मुंबई वगैरह में रहते हो, तो अदर देन होम यूनिवर्सिटी का जो कट ऑफ है वो आपको थोड़ा ज़्यादा जो है वो देखने को मिल है मिल सकता है। एक दो परसेंटेज थोड़ा ज़्यादा आपको जो है वो देखने को मिल सकता है। ठीक है, फिर 13 नंबर पे है गाइस यहाँ पे Sinhagad institute of pharmacy Nare Ambegaon Pune. ये भी कॉलेज एक जो है अच्छा कॉलेज माना जाता है। एंड गाइस जो सिंहगढ़ के कॉलेज है यहाँ पे आपको एक बेनिफिट मिलेगा कि यहाँ पे ओवरऑल जो हॉस्टल्स वगैरह है वो मिल जाएंगे। साथ ही में जो फीस स्ट्रक्चर है वो भी ज़्यादा नहीं होता है। तो अगर आप हॉस्टल फैसिलिटीज़ चाहते हो, कम फीस भी चाहते हो, तो आप सिंहगढ़ जैसे कॉलेजेस में जो है वो जा सकते हो। एंड अगर आपको 90 के रेंज में परसेंटाइल है या फिर 85 टू 90 के बीच में है तो इन कॉलेजेस के बारे में आप जो है वो सोच सकते हो। कैटेगरी स्टूडेंट्स को 85 टू 90 के रेंज में जो कॉलेजेस है वो मिल सकते हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट कॉलेज है गाइस ट्वेल्थ नंबर पे, ये है college of pharmacy Malegaon Baramati Pune. ठीक है, इसका अगर हम इंस्टीट्यूट कोड देखते हैं गाइस तो ये है 6377। कट ऑफ अगर हम देखते हैं तो 91 के आसपास हमें जो है वो देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे देखो गाइस जो इलेवन नंबर पे हो गया, ट्वेल्थ नंबर पे, थर्टीन नंबर पे, तो इसमें बहुत ज़्यादा जो कट ऑफ में डिफरेंस है वो देखने को नहीं मिलेगा। जैसे सिंहगढ़ के कुछ कॉलेज यहाँ पे आपको फैसिलिटीज़ वगैरह मिल जाएगी, तो आपका जो प्रायोरिटी है वो भी डिपेंड करेगा कि आपको कौन से रीजन में जो कॉलेज है वो चाहिए। ठीक है, तो उसी के अकॉर्डिंग फिर आप जो ऑप्शन फॉर्म है वो बना सकते हो। अभी के लिए मैं आपको जो कट ऑफ है उसके ऊपर से जो रैंकिंग्स है वो बता रहा हूँ। एंड जब हम डिटेल में बात करेंगे तो प्लेसमेंट्स वगैरह भी हम देखेंगे कि कौन से कॉलेज के जो प्लेसमेंट्स है वो ज़्यादा जाते हैं। ठीक है, फिर इलेवन नंबर का अगर हम देखते हैं, यह है guys Jaywantrao Sawant college of pharmacy and research Hadapsar Pune. ये भी एक अच्छा कॉलेज माना जाता है। इसका भी कट ऑफ आपको नाइन्टीज़ में जो है वो देखने को मिल जाएगा। सेकंड राउंड थर्ड राउंड में थोड़ा जो कट ऑफ है वो कम हो जाता है। ओबीसी एंड एससी का अगर आप देखोगे तो 90 के आसपास या फिर उसके नीचे भी आपको जो है वो कट ऑफ देखने को मिल सकता है। ठीक है, फिर नेक्स्ट है गाइस टेंथ नंबर का ये है Rajshree Shahu college of pharmacy and research Tathawade Pune, ये भी एक अच्छा कॉलेज माना जाता है। अब pharmacy में ऐसा है गाइस कि एक ही pharmacy की ब्रांच रहती है एंड उसमें जो कंपटीशन है वो बहुत ज़्यादा होता है, तो कट ऑफ आपको ओवरऑल जो है वो अच्छा खासा देखने को मिलेगा। अब ये जो है पुणे रीजन में टेंथ नंबर पर जो कॉलेज है वो आता है। अगर आप पूरे महाराष्ट्र लेवल में देखोगे तो कॉलेज का ओवरऑल जो रैंक है वो आपको कम देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी हमें जो है वो सोचना पड़ता है। तो अगर गाइज आपको पूरे कॉलेजेस की लिस्ट चाहिए होगी, मतलब जिसमें महाराष्ट्र के सारे कॉलेजेस आते होंगे, तो ये भी लिस्ट गाइज मैंने बनाई है जिसमें महाराष्ट्र के सारे 350 से भी ज़्यादा कॉलेजेस जो है वो मेंशन है। साथ ही में उनका कट ऑफ भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, जिससे आप ओवरऑल टारगेट कर पाओगे कि आपको जितने परसेंटाइल है उसके रेंज में कौन से जो कॉलेजेस है वो आते हैं, ठीक है। तो अगर आपको ये लिस्ट चाहिए होगी तो डिस्क्रिप्शन में आपको जो लिंक है वो मिल जाएगी, उससे गाइज आप इस लिस्ट को जो है वो बाय कर सकते हो, ठीक है। चलो चलिए गाइज अब बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉलेज के ऊपर। तो ये गाइज नाइन्थ नंबर का college Poona district education association Seth Govind Raghunath Sable college of pharmacy Pune, ठीक है। इसका अगर हम इंस्टीट्यूट कोड देखते हैं तो ये गई six thousand three hundred seventy two and cut off ninety two के आसपास हमें यहाँ पे जो है वो देखने को मिलता है। सेकंड एंड थर्ड राउंड में कट ऑफ जो है वो थोड़ा और कम जो है वो जा सकता है। उसके पिछले साल 93 के आसपास कट ऑफ था, फिर थोड़ा कम हुआ है, जो कि आपके लिए अच्छी बात हो सकती है। नेक्स्ट है गाइस एट नंबर का कॉलेज, ये है Marathwada Mitra Mandal college of pharmacy Pune and यहाँ पे आप कट ऑफ देख सकते हो 92 के आसपास हमें यहाँ पे जो कट ऑफ है वो देखने को मिल रहा है। अभी तक जितने भी कॉलेज गाइस हमने देखे ये सारे प्राइवेट कॉलेजेस है, ठीक है। तो अगर आप प्राइवेट कॉलेजेस में एडमिशन लेना चाहते हो तो ओवरऑल आपको जो फीस है वो थोड़ी ज़्यादा लग सकती है। ओपन कैटेगरी को तो फीस पहले से ही ज़्यादा होती है। अगर आप बैकवर्ड कैटेगरी से ओबीसी वगैरह या फिर अदर कास्ट से बिलोंग करते हो तो थोड़ा बहुत जो आपको कंसेशन है वो मिल सकता है। साथ ही में आप ईडब्ल्यूएस या फिर टीएफडब्ल्यूएस से भी अप्लाई कर सकते हो, उससे भी आपका जो फीस वगैरह है वो कम हो सकता है। तो उसके बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी तो कमेंट्स में ज़रूर बता देना। सेवन नंबर पे अगर देखते हैं गाइस तो यह है Chanakya education society Indira college of pharmacy. ये भी एक बहुत ही बढ़िया जो कॉलेज है गाइस वो माना जाता है एंड अगर आपको यहाँ पे एडमिशन मिलता है तो ओवरऑल प्लेसमेंट्स वगैरह भी जो है वो अच्छे खासे मिल सकते हैं। कट ऑफ अगर देखते हैं तो 93 के आसपास यहाँ पे हमें जो कट ऑफ है वो देखने को मिल रहा है। तो धीरे धीरे जो कट ऑफ है वो और भी बढ़ रहा है एंड अगर हम रैंक्स में देखेंगे तो रैंक्स में बहुत बड़ा जो डिफरेंस है वो आता है। 93 में हज़ारों बच्चे रहते हैं, 92 में हज़ारों बच्चे रहते हैं, तो रैंक वाइज जो है वो बहुत बड़ा डिफरेंस आता है। Cut off wise percentile wise ज़्यादा डिफरेंस नहीं देखने को मिलेगा, बट रैंक वाइज अच्छा खासा जो डिफरेंस है वो आ जाता है, ठीक है। फिर सिक्स नंबर पे गाइस यहाँ पे progressive education society modern college of pharmacy Nigdi Pune, ये भी एक अच्छा कॉलेज माना जाता है एंड ये पुणे में सिक्स नंबर पे आता है। रैंक अगर परसेंटाइल देखते हैं तो 93.91 के आसपास ऑलमोस्ट 94 जो है वो देखने को मिला था हमें। इस साल हो सकता है कि बढ़े या फिर इसके आसपास ही रहे, देखेंगे जब कैप राउंड वन का कट ऑफ आएगा तब मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। फिर नेक्स्ट है गाइस फिफ्थ नंबर का ये है Sinhagad college of pharmacy Vadgaon. ये सिंहगढ़ के जितने भी कॉलेजेस है उसमें से one of the best college माना जाता है, ठीक है। अगर आप सिंहगढ़ के कॉलेजेस देखते हो तो।
तो अगर आपको सिंहगढ़ में देखना है तो वडगांव वाला जो कैंपस है ये देख सकते हो, ये भी बढ़िया कॉलेज माना जाता है। यहाँ पे भी आपको हॉस्टल फैसिलिटीज़ बाकी सारी जो चीज़ें है वो ईजिली मिल जाएगी। सिंहगढ़ के ऑलमोस्ट सभी कॉलेजेस में आपको हॉस्टल्स एंड ये सारी जो चीज़ें है वो ईजिली मिल जाती है। कट ऑफ देखते हैं तो ऑलमोस्ट 95 के आसपास गया था, 94.86। सेकेंड एंड थर्ड राउंड में थोड़ा बहुत जो कट ऑफ है वो आपको कम देखने को मिल सकता है, ठीक है। अब बढ़ते हैं गाइस कुछ और बढ़िया कॉलेज, अब जितने चार कॉलेजेस बचे ये और अच्छे कॉलेजेस है, जिसमें एक जो कॉलेज है वन ऑफ द बेस्ट है, जहाँ पे अगर आपको एडमिशन मिलता है तो आपको फीस भी कम पे करना पड़ेगा, साथ ही में ओवरऑल जो प्लेसमेंट्स है वो भी अच्छे मिलेंगे। कौन सा कॉलेज है देखेंगे। फोर्थ नंबर पे है D Y Patil college of pharmacy Akurdi, ये भी एक अच्छा कॉलेज माना जाता है, कैंपस वगैरह बहुत बढ़िया है। कट ऑफ अगर देखते हैं तो 96.69 के आसपास जो है वो कैप राउंड वन में गया था। कैप राउंड टू में कट ऑफ जो है वो कम हो सकता है, आपको उतना वेट करना पड़ता है। कौन से राउंड में कॉलेज को फ्रीज करना चाहिए ये भी मैं आपको आने वाले समय में बताऊँगा जब एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होगी, तो वो वीडियो ज़रूर जो है वो देखना। नेक्स्ट है गाइस थर्ड नंबर का, ये भी डी वाई पाटिल का institute of pharmaceutical science and research Pimpri Pune. इसका कट ऑफ देखते हैं तो 96.78 के आसपास जो है वो कट ऑफ हमें देखने को मिला था। ये भी कॉलेज जो है वो ओवरऑल अच्छा है। अब इसमें आपको कन्फ्यूजन होगा कि अकरोडी वाला ले या फिर पिंपरी वाला ले, तो इसके ऊपर हम डिटेल में वीडियोस बनाएंगे एंड आपको बताएंगे कि कौन सा कॉलेज लेना चाहिए, तो वो वीडियोस भी ज़रूर आप जो है वो आने वाले समय में देखना। सेकेंड नंबर पे है गाइस ये इसका इंस्टीट्यूट कोड है six thousand three hundred seventy six all India Shri Shivaji memorial society college of pharmacy Pune. इसका ओवरऑल जो कट ऑफ है गाइस वो 97.66 के आसपास जो है वो गया था एंड ओवरऑल अच्छा कॉलेज माना जाता है। अगर आपको 96, 95 के रेंज में, 97 के रेंज में परसेंटाइल है तो आप ये असीम्स देख सकते हो, डी वाई पाटिल या फिर सिंहगढ़ वड़गांव, इनमें से कुछ जो ऑप्शन है वो ज़रूर जो है वो सिलेक्ट कर सकते हो। बट अभी तक जितने भी मैंने कॉलेजेस बताए गए ये ऑल महाराष्ट्र के कॉलेजेस अगर हम देखते हैं तो उसमें टॉप टेन में इनमें से कोई भी जो कॉलेज है वो नहीं आता है। जी हाँ गाइस, इनमें से कोई भी आपको जो है वो टॉप टेन में जो है वो देखने को नहीं मिलेगा अगर हम ओवरऑल महाराष्ट्र में कंपेयर करते हैं तो। बट जो नंबर वन कॉलेज है गाइस वो टॉप टेन के अंदर जो है वो आता है। ये guys Poona college of pharmacy Pune and ये जो कॉलेज है गाइस वो गवर्नमेंट एडेड कॉलेज भी है, मतलब गवर्नमेंट फंड्स देते हैं कॉलेज को चलाने के लिए, तो इससे ओवरऑल जो आपका फीस स्ट्रक्चर है वो भी कम रहेगा। साथ ही में टॉप टेन के अंदर ये जो कॉलेज है वो आता है, तो ओवरऑल प्लेसमेंट्स वगैरह में भी आपको अच्छी खासी जो हेल्प है वो हो जाएगी। एंड अगर ये कॉलेज मिलता है तो ओवरऑल करियर भी आपका जो है वो अच्छा खासा बन जाता है। एंड एक रिकॉग्नाइज कॉलेज से अगर आप पास आउट होते हैं तो और भी एडवांटेज आपको जो है वो मिल सकता है। अगर इसका कट ऑफ देखते हैं तो इस कट ऑफ जो है वो बहुत ज़्यादा है, 99.301 के आसपास जो कट ऑफ है वो देखने को मिलता है। And cap round two cap round three में भी ऐसा बहुत ज़्यादा जो डिफरेंस है वो नहीं आता है। एंड जो इंटेक है गाइस उसमें भी इंटेक कम रहता है, तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा रहता है। पुणे में पहले बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स होते हैं एंड पुणे में अगर आप बढ़िया कॉलेज देखते हो तो ये one of the best college देखने को मिलेगा, तो कॉम्पिटिशन इस कॉलेज के ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा रहेगा।
तो अगर आपको ये कॉलेज मिलता है तो बहुत बढ़िया हो सकता है एंड ओवरऑल करियर भी आपका जो है वो अच्छा बन सकता है। बट अगर आप देखोगे गाइस तो पुणे में इतने अच्छे वो जो अच्छे वाले कॉलेजेस है वो इतने ज़्यादा नहीं है। वही अगर आप मुंबई रीजन में देखोगे तो वहाँ पे टॉप टेन वाले कॉलेजेस में ही चार पाँच कॉलेजेस जो है वो आ जाते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे कौन से अच्छे कॉलेजेस है वो भी मैं आपको बताऊँगा। बट पुणे रीजन का अगर हम देखते हैं तो वन ऑफ द बेस्ट जो कॉलेज मुझे लगता है गाइस वो पूना कॉलेज ऑफ pharmacy है। अगर यहाँ पे एडमिशन मिलता है तो अच्छा जो है वो आपके लिए रह सकता है। अगर आपको एटी या फिर नाइन्टी से भी कम परसेंटाइल है तो कौन से कॉलेज मिल सकते हैं, तो उसके लिए गाइज आप ये जो लिस्ट है वो ले सकते हो। उसमें सारे कॉलेजेस है, आप देख सकते हो तीन सौ से भी ज़्यादा कॉलेजेस मिल जाएंगे, जिसमें आपको एक रेंज पता चल जाएगी कि कितने परसेंटाइल पे कौन सा कॉलेज जाता है। फिर उसी के अकॉर्डिंग आप जो है वो कॉलेजेस को टारगेट कर सकते हो। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ज़रूर फॉर्म भर के इस लिस्ट को जो है वो ले लेना, आपको काफ़ी फ़ायदा जो है वो हो जाएगा। इसके अलावा आपको pharmacy के ऊपर और कौन से वीडियोज़ चाहिए ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना, मैं उसके ऊपर भी डिटेल में सारे जो वीडियोज़ है वो डाल दूंगा, ताकि आपको pharmacy एडमिशन प्रोसेस में कोई भी जो डिफिकल्टी है वो ना आए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, होप्स आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा एंड ऐसे वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना ताकि आपको टाइम टू टाइम सारे जो अपडेट्स है वो मिलते रहे।